सीरियल नागिन में यामनी और शेशा तो पहले ही नागमनी को पाना चाते थे और अब इच्छाधारी नेवला यानि कबीर को भी नागमनी चाहिए इसलिए नेवले ने शेशा के साथ हाथ मिला लिया है शेशा की मौत और नागमनी को हासिल करना ही इन दोनों का मकसद बन गया है लास्ट अपिसोड में हमने देखा कि गुरू माने कबीर को इस दुनिया में वापिस लाई जिसके बाद कबीर ने यामनी की बेटी अमरिता के साथ सगाई कर ली अपकमिंग एपिसोड में रहे जा पडिवार में कबीर और अमरिता की संगीत से रुमनी होगी ट्विस्ट तो तब आएगा जब जब जशनी के पहले शिवन्या कबीर का राज सब के सामने खोल कर रग देगी रितिक के साथ साथ घर के बाकी सदस्यों को भी पता चल जाएगा कि कबीर एक इच्छाधारी नेवला है अपने आप को बचाने के लिए कबीर छुप जाएगा और किसी के भी सामने नहीं आएगा क्यूंकि सब उसकी घिनौनी सच्चाई जान चुके हैं दूसरी तरफ कबीर को नागमनी के शक्तियों के बारे में पता चलेगा और उसे हासिल करने के लिए वो लालच में आकर उसी गुरुमा को मार डालेगा जिसने उसे जिन्दा किया था टेलिविजिन के मूर अपडेट्स के लिए देखते रहे हमारा चानल कि अपड़ नागमनी के लिए यजर के लिए इव परत जागमनी के लिएका चानल